नमस्कार। आज 20 तारीख को जो पूरे देश में लॉकडाउन लगा हुआ है, उसमें कुछ रियायत देने की बात हुई थी। तो जैसे जैसे हम पहले भी कहते आ रहे कि राज्य सरकारें हैं, केंद्र नहीं, ये राज्य सरकारें हैं जो फ्रंट लाइन पे लड़ रही हैं, चाहे वो महाराष्ट्र की सरकार हो, केरल की हो, राजस्थान की हो, छत्तीसगढ़ की हो, मध्य प्रदेश की हो, मणिपुर की हो, बाकी राज्यों की सरकारें हो, पंजाब की हो, ये हैं, ये यूपी की सरकार हो। फ्रंट लाइन में राज्य सरकारें लड़ रही हैं और राज्य सरकारों की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उनका शासन तंत्र है, वो लड़ रहा है। केंद्र के पास पैसा है, ठीक है, केंद्र के पास सेंट्रल फोर्सेस है, केंद्र के पास अनाज है, टनों अनाज है, करीब 78 से 80 मिलियन टन तक अनाज है। राज्य सरकारों को पैसे की भी ज़रूरत है और अनाज की भी ज़रूरत है। केंद्र सरकार की तरफ से अभी भी एक इकोनॉमिक रिवाइवल पैकेज आना है। केंद्र सरकार की तरफ से अभी भी ये जो जितना अनाज बचा हुआ है और कटाई हो रही है, 80 मिलियन टन, 78 या 80 मिलियन टन है, अभी और भी अनाज आएगा, चाहे गेहूँ हो, चावल हो और चीज़ें हों, लेकिन अभी तक केंद्र सरकार ये रिलीज़ नहीं कर रही है। दूसरे ऊपर से जिन जिन राज्य सरकारों ने अपने अपने तरीके से Corona Virus से जंग छेड़ी है, वो अलग अलग तरीके हैं। मतलब कोई एक जैसे पुरानी कहावत है ना, अदरक हर मर्ज की दवा नहीं हो सकती कि आपने हथौड़ा मार दिया चार घंटे के नोटिस पे पूरे देश में लॉकडाउन नहीं। हर राज्य की ज़रूरत अलग अलग है। केरल इकलौता ऐसा राज्य है जिसने ना सिर्फ Corona Virus का जो कर्व था जो ऊपर जा रहा था उसको सीधा किया पहले, फिर अब नीचे आ गया है वो। केरल ने फतेह पा ली है कोरोना पर, ठीक है। राजस्थान बहुत पीछे नहीं है, लेकिन आज केरल ने जो रियायत दी अपने लोगों को, जिसमें बहुत सारी रियायत थी, मैं आपको बता दूं कुछ कुछ। इसमें ये था कि रेस्टोरेंट खुले खुले खोलेंगे, कुछ पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलेगी, दुकानें खुलेंगी, कुछ लोग बाहर आएंगे, और वो भी बिल्कुल जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है केंद्र सरकार का उसके मुताबिक। लेकिन केंद्र को ये पसंद नहीं आया, उन्हें लगा कि राज्य अपनी खुद मुख्तारी कैसे जाहिर कर सकते हैं, लिहाजा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, केरल सरकार को एक चिट्ठी लिखी गई है। उसमें कहा गया है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ऐतराज़ जाहिर किया है कि आपने जो लॉकडाउन की शर्तें हैं उनका पालन नहीं किया है, कुछ ज़्यादा ही रियायतें दे दी हैं। The centre said that decision to reopen restaurants and book shops is in clear violation of lockdown measures. कि रेस्टोरेंट खोलना और जो किताबों की दुकानें हैं वो खोलना, ये जो पूरा नियम है डिज़ास्टर मैनेजमेंट का उसके ख़िलाफ़ जाता है, डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट सन 2005 के ख़िलाफ़ जाता है।
केरला ने दरअसल लोकल वर्कशॉप्स को भी खोलने का कहा था, जो नाइयों की दुकान होती है, ब्यूटी सैलून वगैरह नहीं, फैशन नहीं, नाइयों की दुकान। इस वक्त लोग बाल भी नहीं कटवा रहे, सत्ताईस दिन हो गए हैं। नाइयों की दुकान होती है, रेस्टोरेंट होते हैं, वो किताबों की दुकानें हैं। अच्छा म्यूनिसिपल लिमिट्स में जो मीडियम, स्मॉल और नो माइक्रो इंडस्ट्रीज़ हैं, एंटरप्राइजेज हैं, उनको खोलने की बात की थी। छोटे छोटे डिस्टेंसेस जो होते हैं, फासले होते हैं, उनमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलाने का आज से फैसला किया। और जो निजी गाड़ियाँ हैं उनकी भी कुछ मूवमेंट अलाउ करी है। ऑड इवन स्कीम लागू कर दी है प्राइवेट व्हीकल्स के लिए, जैसे और जगह पर भी हुआ, दिल्ली में भी हुआ था, ठीक है। आ, कुछ होटल्स, रेस्टोरेंट भी खोले हैं सात बजे तक। इसी को लेकर ये केंद्र को पसंद नहीं आया कि मतलब ये तो खुद मुख्तारी, ऑटोनॉमी दिखा रहे हैं, जबकि इंचार्ज हम हैं, कंट्रोल हमारे हाथ में है। उन्नीस अप्रैल के इस चिट्ठी ने ये भी केंद्र केरल सरकार को याद दिलाया है कि state can not dilute the guidelines issued by the centre, कि जो दिशा निर्देश सेंटर ने दिए हैं, केंद्र ने दिए हैं, एक राज्य उनमें कोई कटौती नहीं ला सकता, उसकी कमी नहीं कर सकता, उसको कमज़ोर नहीं कर सकता। इन्होंने ये भी कहा है कि 15 अप्रैल का जो ऑर्डर है कि जो कंटेनमेंट मेजर्स हैं उनको आप और सख्त तो कर सकते हैं, लेकिन ढीला नहीं कर सकते, आप ढिलाई नहीं दे सकते। लेकिन केरल के state tourism minister Kadakampally Surendran ने कहा है कि हमने जो छूट दी है, रियायत दी है, वो केंद्र की गाइडलाइंस के मुताबिक ही दी है। यहाँ कोई कम्युनिकेशन की मिसअंडरस्टैंडिंग है जो कुछ घंटे में हम क्लियर कर देंगे, फिर केंद्र को पता चल जाएगा कि हम जो कुछ कर रहे हैं उनके दिशा निर्देश के मुताबिक ही कर रहे हैं। हम फिर वही बात दोहराना चाहेंगे, केरल इकलौता राज्य है जिसने कोरोना पर फतेह हासिल कर लिया आंशिक, अभी भी अंडर ऑब्जर्वेशन है, इसलिए पूरी रिलैक्सेशन नहीं दी है, ठीक है। लेकिन जो कर्व होता है, जो हम पहले भी कहते आए हैं कि एकदम एक्सपोनेंशियल हो जाता है, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह नहीं, सोलह से छप्पन भी हो सकता है, छप्पन से दो सौ बावन भी हो सकता है। अगर आप कर्व देखें तो एकदम एक्सपोनेंशियल होता जा रहा है। सिर्फ केरल में ये जो कर्व है कोरोना वायरस केसेस का, ये पहले स्टेबलाइज हुआ है, फ्लैटन हुआ है, अब नीचे जा रहा है। तो हम तो यही कहेंगे कि प्रधान सेवक का ज़रा फराख दिली दिखाएं इसमें, और ये ना कहें कि सब कुछ मेरे कब्ज़े में रहेगा। और उनसे उम्मीद है कि वो फराख दिली दिखा के कम से कम इतना तो कर देंगे कि हर राज्य की जो समस्या है कोरोना की वो अलग-अलग है, उसको अलग-अलग चश्मे से देखा जाना चाहिए। एक ही मतलब अदरक हर मर्ज़ की दवा नहीं होती कि एक ही तरह का लॉकडाउन सब जगह लागू किया जाए। बहरहाल देखते हैं प्रधान सेवक क्या करते हैं।
इस वक्त खाड़ी के देशों में जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं हम्म, उसमें करोड़ों की तादाद में भारतीय काम कर रहे हैं। इसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, क्रिश्चियंस भी हैं, केरल से बहुत बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर गए हुए हैं। लेकिन कुछ हिंदुत्ववादी जो हैं वहाँ पर ऐसे ट्वीट्स इशू कर रहे हैं, ट्वीट्स फैला रहे हैं, जिनसे मुसलमानों के खिलाफ नफ़रत बढ़ रही है। और इनको पकड़ा भी जा रहा है क्योंकि जिस मुल्क में कमा खा रहे हैं, जिस मुल्क का धर्म इस्लाम है, उसी की बुराई कर रहे हैं वहाँ पर। इस वक्त मैं आपको बताऊँ, एक सऊदी अरेबिया के स्कॉलर हैं, विद्वान हैं, इनका नाम है आबिदी जहरानी। इनका ये कहना है कि जो हिंदुत्व के लोग हैं, जो नफ़रत फैला रहे हैं हमारे देशों में हुँ? और जो अपने ही देश में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं, मुसलमानों को लिंच भी कर रहे हैं, बेहतर ये होगा कि उन सबको खाड़ी के जितने भी देश हैं उन सबको वापस भारत भेज दिया जाए। उन्होंने एक हैशटैग भी शुरू किया है, सेंड हिंदुत्व बैक होम। ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। मैं आपको एक छोटी सी फिगर बता दूं। इस वक्त अकेले सऊदी अरेबिया में ही तिरसठ लाख लोग ऐसे हैं भारत से गए हुए जो मुसलमान नहीं हैं, यानी जो हिंदू हैं या क्रिश्चियंस हैं, ज़्यादातर हिंदू हैं। सऊदी अरेबिया में भी तिरसठ लाख, सिर्फ सऊदी अरेबिया में तिरसठ लाख लोग हैं। ओमान में सोलह लोग, सोलह लाख लोग ऐसे हैं जो मुसलमान नहीं हैं। जाहिर है हिंदुओं की तादाद ज़्यादा है उसमें, जो सोलह लाख है। कतर में तेरह लाख ऐसे हैं जो मुसलमान नहीं हैं, जो भारतीय यहाँ से गए हैं। जाहिर है इसमें भी मेजॉरिटी हिंदुओं की होगी। कुवैत में ग्यारह लाख नॉन मुस्लिम है। बहरीन में नौ लाख नौ लाख नॉन मुस्लिम है। दुबई में नौ लाख नॉन मुस्लिम है। अब ये सब नहीं, ये सब शरीफ लोग हैं जो वहाँ रोज़ी रोटी कमाने गए हैं, सालों साल से इन देशों में रह रहे हैं। चंद मुट्ठी भर लोग नफ़रत फैला रहे हैं। नफ़रत कैसे फैला रहे हैं, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। एक महिला है, उनका नाम है प्रीति गिरी। प्रीति गिरी जो हैं, ये his excellency Suhail Mohammed Al Zarooni की कंपनी में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के हैसियत से काम करती हैं और दुबई में पिछले 20 साल से रह रही हैं। ठीक है, अब आप उनके ट्वीट्स देखिए और स्टेटस देखिए। इनके शौहर का नाम है अभिमन्यु गिरी। दोनों, ये प्रीति गिरी और इसके हस्बैंड जो हैं, ये मिडल ईस्ट में ही रहते हैं और ये जो हिंदुत्व का जो नफ़रत वाले ट्वीट्स हैं, जो बीजेपी IT cell वाले होते हैं, वो वहाँ पर फैला रहे हैं, रोज़ी रोटी वहाँ से कमा रहे हैं, उन्हीं के धर्म के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। मैं प्रीति गिरी के कुछ ट्वीट्स आपको बताता हूँ।
इनकी जो जिनको ये रिपोर्ट करती है उनका नाम है नूरा अल गुरैर, वो भी रॉयल फैमिली से हैं। प्रीति गिरी का कहना है, पहला ट्वीट है, ये रहती वहीं है, वहीं का कमाती खाती हैं। ये कहती है, भोले भाले हिंदुओं को नहीं पता होगा कि बॉलीवुड अभिनेता आमिर खान तबलीगी जमात से ही ताल्लुक़ रखते हैं। आपको बता दूं कि तबलीगी जमात सुन्नी हनफी विचारधारा के होते हैं, जिनमें निन्यानवे परसेंट देवबंदी होते हैं। ये काफिर हिंदू बड़े भोले हैं, कुछ दिन बीत जाने दीजिए, फिर इसकी फिर इसकी फिल्मों के पीछे भागेंगे। उसके बाद दो बुज़ुर्ग एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो प्रीति गिरी लिखते हैं, देखो एक तो एक तो कोई हंसेगा नहीं, दूसरा कोई मजहबी टिप्पणी नहीं करेगा। अब शांति से समझो कि ये क्या हो रहा है। कहीं एक कोरोना टेस्ट के नए तरीके पर रिसर्च तो नहीं चल रहा। दो बुजुर्ग एक दूसरे को मिल रहे हैं, वहाँ उनका रिवाज है, ठीक है, जिस अपने रिवाज के मुताबिक मिल रहे हैं। उसके बाद देखिए फिर लिखती हैं ये Preeti Giri, it's such a shame to see what has happened in Nizamuddin Markaz through Tablighi Jamaat. Who are these people and what is their mission? Is it to spread bio jihad all over India? If they don't surrender, encounter is the only option to save the entire country. Encounter का मतलब आप जानते हैं क्या होता है, ठीक है। फिर उन्होंने अपनी फ़ोटो लगा रखी है प्रधान सेवक के साथ। तो जो नूरा अल गुरैर है, इनकी बॉस है, उन तक ये ट्वीट सब पहुँचे तो उन्होंने ये लिखा, just because you have photo with someone don't think we will not take action. क्योंकि अगर आप सोचते हैं कि आपकी फ़ोटो है किसी के साथ, इशारा प्रधान सेवक की तरफ है, तो ये मत सोचिए कि हम एक्शन नहीं लेंगे। Half of the guys who ran away with money from India have pics with your leaders. आधे लोग जो भारत से पैसा लूट कर भागे हैं, इशारा साफ है, ये मेहुल चौकसी और नीरव मोदी वगैरह, विजय माल्या, उनका तो आज कुछ हुआ भी है लंदन में, संदेसारा भाई, आ, एक शेट्टी भी हैं वहीं दुबई से भागे हैं, वो भी गल्फ कंट्री से। Half of the guys who ran away with money from India have pics with your leaders. Doctor Shetty on the run also has photos. Don't bother deleting the tweet. ये ट्वीट को डिलीट मत करना, मेरे पास स्क्रीनशॉट है। अब जब ये मैसेज जब पहुंचा उनके पास, उसके बाद दूसरा मैसेज आया उनके पास, वही नूरा अल गुरैर से, are you not hinting in your tweet to boycott Muslims? क्या आप अपने ट्वीट में ये इशारा नहीं कर रहे कि जो मुसलमान हैं हुँ? उनका बायकॉट करो? Where does this hate originate from? ये नफ़रत आई कहाँ से आप में? हुँ? तो एक फिर किसी ने पूछा कि is she working for you, do we need such people here who hate Muslims? ये तो आपके लिए काम कर रही हैं क्या? क्या हमें ऐसे लोग चाहिए जो मुसलमानों से नफ़रत करें? ठीक है। उसके बाद प्रीति गिरी का अकाउंट गायब हो गया, ठीक है। फिर ये इनके हस्बैंड का है, Mission spread सर्वत्र सर्वोत्तम शिक्षा Dubai based businessman with Swadeshi blood full of देशभक्ति एंड देशभक्ति, देवभक्ति फॉर अ मातृभूमि प्लस कर्मभूमि। ये प्रधान सेवक के साथ इनकी फ़ोटो है। जब एक दफ़े ये इनकी बॉस ने ये पकड़ा हम्म तो प्रीति गिरी घबरा गई। इन्होंने फ़ौरन एक ये भेजा dear Noora and friends this was purely not my intention to hurt anyone मेरी प्यारी नूरा अपनी बॉस को कह रही हैं और दोस्तों, मेरी बिल्कुल नीयत नहीं थी कि मैं किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाऊं। I was totally scared with the pandemic मैं इस महामारी से डर गई थी। I have no intention to hurt my Muslim brothers and sister अब मुस्लिम ब्रदर्स और सिस्टर्स हो गए। ठीक है? In any part of the world my heartfelt apologies if I have hurted anyone unintentionally मेरी माफ़ी, मैं माफ़ी मांगती हूँ। मतलब बिना शर्त के माफ़ी मांगते हूँ, अगर मैंने किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाई हो तो। इतनी तो हिम्मत है, मैं आपको आगे और बताऊँ। और किस किस शूरवीर ने क्या क्या लिखा है और किन किन के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। हाँ आगे लिखती हैं I respect the UAE leadership from the core of my heart and have been always supportive to every possible cause of country. Once again, repeating, Noora, there is no slightest of such intention in my hatred, in, in, in any hatred. मैं एक बार फिर आपको यकीन दिलाती हूँ कि कोई नफ़रत की बात नहीं थी। मैं तो हमेशा से ही जो यूएई की सरकार है उसका साथ देती आई हूँ। लेकिन ये अकेली नहीं है, एक सौरभ उपाध्याय भी हैं। अब सौरभ उपाध्याय क्या लिखते हैं? What's with peaceful people and spitting? New form of jihad, custom made for 2020. I thought they were still stuck 1400 years in the past. ठीक है, ये भी वहीं के हैं, तो इनके खिलाफ भी एक्शन लिया जा रहा है। Death to radical Islamic Tablighi terrorist and other radical Islamic sons of Satan. जो उखाड़ लो, जो, जो उखाड़ेगा। सौरभ उपाध्याय इनका नाम। तो इस पर प्रिंसेस हैंड अल कसीम कसीमी ट्वीट करती हैं, the ruling family is friends with Indians. जो हमारी रूलिंग फैमिली है, ठीक है, भारतीयों के साथ उनके अच्छे संबंध हैं, बट एज ए रॉयल, हाँ, हम ये कहना चाहेंगे कि आपकी ये जो रूडनेस है, आपकी ये जो बदतमीज़ी है, ये बर्दाश्त नहीं की जाएगी। All employees are paid to work, no one comes for free. हम किसी को यहाँ मुफ्त से मुफ्त में काम नहीं करवा रहे हैं, सबको पैसे दे रहे हैं काम करवा के। You make your bread and butter from this land, which you scorn and your ridicule will not go unnoticed. आप इस सरजमी पर अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं और उससे नफ़रत भी करते हैं, हम? ये इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। It will not go unnoticed. फिर सौरभ उपाध्याय आगे लिखते हैं, Muslims must stop finding ways to defend Tablighis. The damage has already been done. The least you can do is accept and condemn it and not behave the religious fanatics, etcetera etcetera. Death to radical Islamic Tablighi terrorists and radical Islamic sons of Satan, ये मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद ये फिर डर भी जाते हैं। हमारा ये कहना है, मैंने जो आपको थोड़ी सी फिगर्स बताई हैं, हम्म? हाँ, फिर एक हमारे यहाँ एमपी हैं तेजस्वी सूर्या, उन्होंने पाँच साल पुराना ट्वीट निकाला। तारिक फ़तेह एक है, पाकिस्तानी है, वो कनाडा में रहता है, यूँ तो भारत की नागरिकता चाहता है, इसलिए वो मतलब आ, मुझे तो कभी-कभी लगता है कि वो ज़्यादा स्वामी भक्त है। उसमें लिखा कि 95% Arab women have never had an orgasm in the last few hundred years. Every mother has produced kids as act of sex and not love. पचानवे परसेंट अरब महिलाएं जो हैं उन्होंने कभी ऑर्गेज़म उसका तजुर्बा नहीं किया है। जो बच्चे उन्होंने पैदा किए हैं वो बिना ऑर्गेज़म के किए हैं, सिर्फ सेक्स के ज़रिए किए हैं, प्यार के ज़रिए नहीं किए। ये एमपी है हमारे। इस पर जवाब दिया गया है कि आपकी माँ ने आपको यही संस्कार दिए होंगे, हुँ? तभी आप ऐसा बोल रहे हैं, या आप भी ऐसे ही पैदा हुए होंगे। हम प्रधान सेवक से कम से कम ये तो उम्मीद करते हैं हुँ? कि वो इसकी कड़ी निंदा करेंगे। और प्रधान सेवक को भी मजबूर होकर एक ऐसी बात कहनी पड़ी जो पहले कभी नहीं कही। उन्होंने ट्वीट किया है, Covid nineteen does not see race, religion, colour, caste, creed, language. जो बात हम इसी में करते आ रहे हैं कि ये जो Corona Virus है ना किसी की नस्ल देखता है, ना धर्म देखता है, ना रंग देखता है, ना जाति देखता है, ना कोई विश्वास देखता है, ना ज़ुबान देखता है, ना सीमाएं देखता है। Before striking, our response and conduct thereafter should match primacy to unity and brotherhood. We are in it together. हमारा जो रिस्पॉन्स होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि हम आपस में हम्म, मिलजुल कर रहें, भाई भाइयों की तरह रहें। वैसे प्रधान सेवक ने कुछ ही दिन पहले ये भी कहा था कि कपड़ों से पहचान हो जाती है कि कौन कौन है। बहरहाल हम इतना ही कहना चाहेंगे, आखिर में प्रधान सेवक से एक अपील करेंगे कि आपके कहने पर करोड़ों की तादाद में या लाखों की तादाद में लोग बालकनीज़ में आ जाते हैं, घंटे घड़ियाल बजाते हैं, उसके बाद बिना आपके कहे हम्म, सड़कों पर डांस करते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को ख़त्म कर देते हैं, जो आपकी उनको दिशा निर्देश है। आपके एक कहने पर, एक दफ़े कहने पर लोग बाग बालकनीज़ में आ जाते हैं, मोमबत्तियाँ जलाते हैं, टॉर्चेस जलाते हैं, हम्म, उसके बाद फिर बम पटाखे भी फोड़ देते हैं जो आपने नहीं कहे हुए। अगर आप कहें उनको कि अगले सोमवार रात आठ बजे आप कब आठ से आठ पाँच तक आप सब लोग बालकनी में आकर लुंगी डांस करें तो वो लुंगी डांस भी कर देंगे। आप ये मत कहिए, आप सिर्फ़ इतना कहिए कि मुसलमानों को लेकर जो नफ़रत फैलाई जा रही है इस देश में, वो मंजूर नहीं की जाएगी, बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वरना खाड़ी के देशों में जितने भी नॉन मुस्लिम्स हैं और जितने वो मुसलमान हैं जिन्होंने कुछ भी नहीं किया है, जो उतने ही भारत के सच्चे बेटे हैं, सच्चे सपूत हैं, जितने आप या आपके समर्थक हैं, उनको बहुत नुकसान होगा। कल्पना कीजिए डेढ़ से दो करोड़ भारतीय वापस भेजे जाए, आप उनको कहाँ रखेंगे? ज़रा सोचिए। नमस्कार।
अब खबरें पाइए सबसे पहले हमारे मोबाइल न्यूज एप्लीकेशन पर। एंड्रॉइड या आईओएस प्लेटफॉर्म पर जाइए, एच डब्ल्यू न्यूज नेटवर्क को सर्च कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अपनी सुविधानुसार भाषा का चयन कीजिए। खबरों की भीड़ में अपने काम की खबर पाते रहिए।